हाई गाईज आप देख सकते हैं हम आ गए हैं यहां जाउनपुर में घोमने नदी के किनारे जो कि आपको हम यह नजारा दिखाते हैं दोस्तों देख सकते हैं सामने मंदिर है और यह बना हुआ है ब्रीज और इस पर से हम गुजरते हुए जार हैं तो यह रहा नदी का नजारा और यह पुर्वाना वाला पुल है दोस्तों यह पुर्वाना वाला पुल है यहीं हम घूमने आये थे आज तो हम सोचे कि आज एक छोटा सा ब्लॉगिंग कर लेते हैं यह रही सिवड़ी इधर से हमें जाना है वहाँ और यहां से हम अभी उतरे हैं जो कि आप देखी रहे हैं तो हम सिवड़ी से चल रहे हैं नीचे सब्सक्राइब यहें क्या नीचे ०्यूमती अभियान इनका वाला पुल क्योंकि आई चाहिए जरुगार क्योंकि चली वो क्योंकि आई सही क्या गजाब नगजारा वा देखाद बनाद वा कहो यहीं मचरी मराथ है आरश कहो सिवाम मचरी मराथ है देखी थे कागदाय के उनके उमारत रहा थे बाबा स्री गुम्ते स्वरनाथ मंदिर चला मतलब यही हैं गुम्ते स्वरनाथ गुम्ते स्वरनाथ मंदिर हो गुम्ते स्वरनाथ मंदिर यह नहां यह वार हाँ वाब वोयर कागदा हें लागत वहीं से ही बाब दोस्तों आप देख सकतें कितना कचड़ाँ वहा जो कि आपको दिखी रहा होगा किस तरह से पूरा पूरा कचला बहा जा गया पीपल पेड़ हुआ वा क्या नजा रहा है वा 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 तो दोस्तों ये पीपल ही नहीं बरगत भी है इसमें दोदिश्या आपको दिख रहा होगा ये पीपल की पत्ती है और वारगत का पत्ती है और पेड़ तो ये की जो कि आप देखी रहे हैं कि आउ के कर मंदिय और पूरा सिन हमार ओडियंस देखें हुआ हमार मित्रगाण है तो दोस्तो हमाद है है यहाँ हमने क्या कहते हैं गुम्तिश्वरनाथ मंदिर यहां पर बादू में जो कि आप में अभी देखा है गुम्तिश्वरनाथ मंदिर का दृष्ष्य है आपको दिखी रहा होगा और हम यहां आए हैं आज पहली बार आए हैं दोश्तों सोच रहे थे एक ब्लॉगिंग कर लेते हैं वैसे आप लोग समाज में नहीं आ रहा है पानी बहुत ही गंदा है नहाएं यह नहीं है तो वह इसे के रूप देश पानी भरे इसे भल भल अरे काब हो दोस्तों इस मंदिर पे लिखा हुआ है चिपकाया गया है तो बताइए हम कैमरे में हैं यहां कैमरा लगा हुआ है और इसके बाजों में यह रहा ब्रिक शितना मोटा है और काफी बिशाल काय पेड़ है दोस्तों और काफी दूरी तक इसका छाओं भी है और इस छाया में यहां एक छोठा सवनल है जिसक्तर अभी चोटे चोटे यह बच्चे आये थे पानी लेने और इन्हें डर लगने लगा दोस्तों ये डर ने लगे क्योंकि इन्हें लगा कि हम कुछ कर रहे हो सिर्फ सूठ ही कर रहे थे इन लोगों को डर लग जया और देखे पानी देखे जा रहे है बस कर रहा हो मतलब आद तू सब चाहा था अग नलका जुरुआ जाए नलका आद तू सब जुरुआ देवा में लागा तब अच्छी बात तो यह रहा है आप देख सकते हैं यह रहे हैं देवता आप काउं से देवता हैं जो कुछ बता नहीं रहे हैं अच्छा का जो धर देवता है चलो अच्छी बात तो यह रहा मंदिर का नजारा ला देखो कौई कौण सी देवी हैं यार उसना कुछ समझ है नहीं जा रहे हैं अब हम चल रहे हैं जिस रास्ते से यहां आये थे जिस रास्ते से यहां आये थे अब उसी रास्ते से जाएंगे बाहर मार्केट में अरे तोहार से सेलफी हम ले ले थे टेंसान जिनला इसमाईल प्लीज या तोहार आजू पूरे स्टाइल माई यह तो दोस्तों सेलफी लेते हुए पकड़े गए हैं और इसमाईल कर दिये हैं अब जो कि आप देखी रहे होंगे तो अब हम चल रहे हैं मार्केट में और मार्केट का नजारा दिखाते हैं यहां सिलाए मसीन बहुत सारी हैं और कपड़े वगएरे यहां दिक रहे हैं जहां हम आये हुए हैं गाड़ी थोड़ी खराब हो गई थी इसी वज़े से हम लो जब में है नहीं तो कि हम लोग ऐसे ही चले जा रहे हैं कहीं दुकान पर भी कुछ भी समान निकलो आप देख रहे हैं बस चले आ रहे हैं पर इसे एक सट लिए हैं दोस्तों सोच रहे हैं एक साड़ी बगारा कुछ ले लेते हैं इतने दीबी के लिए अब देखो ले लेते ह अब दोस्तों यह देखिए वीडियो तो कि चला भाई खिचाएगे दोस्तों आप देख रहे हैं किस तरह से स्यूधी बनाईगे यह और इस पर हम चड़ेंगे कि कितना पुराना यह बना हुआ है तूट रहा है अब पुरा सीन आप देख सकते हैं जूना हो गया काफी मोटी दिवाल थी दोस्तों राबिश से जोड़ी गई है खाते पीते हुए घर का है यह कुत्ता और वो विचारा दुखी है गरीब घर का तो आप यह देखिए सिलाए मसीन गना जा रहा है कौन कौन बरांड़क शिलाए मसीन हो हो कौनम कौनम मस्त माडल कुगा पूरा द्रिश्टी यहां साउर बढ़ेंगे दिखें कर दोस्तों जानपुर का यह पूराना पुल है जहां हम आए हुए है तो आप मार्केट यहां का देख सकते हैं किस तरह से लगा हुआ है किनार किनार मंँदिर नजर आ रहा है हम क्या मताने को समझ मा नहीं हा रहा है कि नदी की किनारे किए सरे देओ शींदर का कि तो दूस्तों आप देख सकते हैं जूता सैंडिल चपड के दुकान पर आये हुए हैं पर छोटे बच्चे के लिए दूता एक लेने के लिए लाइट वाला देखते हैं मिलता है कि नहीं तो हमारे जो दुकान दार मालिक हैं उन्हें थोड़ा तकलीफ हो रही है तो कि हम बलागिंग कर रहे हैं यहां पर सोच रहे हैं कि यह क्या कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं यह रहा बूट जो कि लाइटिंग है इसमें और देखो ले लेते हैं कि नहीं कितना महेंगा है यह तो नहीं पता है देखते हैं